सब्सक्राइब कीजिए हमारी यूटूब चैनल को और बेल आइकन को क्रेस्ट कीजिए ताकि हमारी वीडियो का लिंग सबसे पहले आप तक पहुंच सोके और जोती सम्मझी सब विचान करिया आपको मिलती रहे नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सबीका महरे इस वीडियो चैनल पर आज हम बात करेंगे आसार अमास्तिय के बारे में जो कि आने वाली 5 जुलाई दिन शुक्रवार को पढ़ रही है अमास्तिय का दिन जो है वो पित्रों का दिन होता है इस दिन असनान और दान का बड़ा महत्तु है किसी पवित्र नदी में असनान करने का बड़ा महत्तु कहा गया है क्योंकि ये पित्रों की तिथी है इस तिथी के स्वामी पित्र देवता है पिंड़दान शराद उतरपन ये कारी वेक्ति को अपने पित्रों के लिए करने चाहिए क्योंकि ये पित्रों का दिन है और अमाउस से एक महिने में एक बार आती है तो पांच जुलाई दिन शुक्रबार को पड़ रही है और सुबह से साम तक पूर दिन इस दिन अमाउस से रहेगी तो अपने पित्रों से जुड़े वे जो भी कारी अगर आप पूरी से दर्स करेंगे तो सभी फुलाब को प्राप्त होगी अमाउस से रहेगी की शुरुआ जो है चार तारिकों पांच तारिकों सुबह हैं पांच बजे हो रही है और इसकी समापती अगली दिन 6 तारिकों साड़े चार बजे हो रही है तो सुबह से साम तक अमाउस से पूर दिन आएगी इसी दिन इसका बढ़त किया जाएगा इसी दिन असना दान का कारी होगा और पिणेदान चलाथ तरपन आदिस अभी कारी है इसी दिन किये जाएगी तो इसलिए अपने पितर से जुलोप सभी कारी है वक्ति-दिन करने चाहिए क्योंकि कई बार देखा गया है कि यदि किती व्यक्ति के कुण्ले में पितर दोष है तो कई बार से समस्या को सामना करना पड़ता है कई तरह की समस्या उसके घर में बनी रहती है क्योंकि जब कुणले पर तो दोश पाया जाता है तो वो घर में किस न किसी रूप में जनपत्री में आता है तो व्यक्ति को परिशानिया को सामना करना पड़ता है जैसे किसी वेक्ति की הגर में व्यापार ना चलना, बच्चे ना होना, संतान सुम न प्रापट होना और पैसे ना रूपना घर में, कलेस रहना पूरे दिन और साधी भ्याज़ में दिक्कत आना तो इस तरह की कई बाधाय जो है वेक्ति को सामना करना पड़ता है इन सब बाधायों से मुक्ति पाने के लिए जो है अमावसेदी बहुत अच्छी है इस दिन पित्रों से जुड़े को सभी कारी किये जाते है मगर इस दिन द्यान रहे कि आप किसी प्रकार का ताम से भोजन ना खाए किसी जानवर प्रसुपक्षियादी को ना मारे मन में शुद भाव रखे है और शुद रसे सारे काम करें क्योंकि इस दिन का महतु बहुत अच्छा कहा गया है यदि अपने पित्रों का आप आश्रिवाद लेना चाहते हैं तो पित्रों से जुड़ेवे सभी कारी कीजिए साथ ही इस दिन पीपल के वरक्षी पूजा का बड़ा महतु है इस दिन सुबह असनान करने के बाद वक्ती पहले सूर्य भगवान को जल अर्पित करें उसके बाद मंदर जाए पीपल पर जो है जल चड़ाए यानि ये इलोटे में थोड़ा सा मिठ्था गेड़ ले चाहे चिंद्नी हो चाहे बुरा मिठ्था जल पीपल जल में चड़ा दे सरसोरी तेरगाई दीवा जला दे और इसकी साथ बार परिक्रमा कर ले इस दिन गाएं को खाना खिलाए ब्रामन बोजन कराए कवे चीटी और उत्ते को बोजन करान चाहिए क्योंकि इन सब कारियों करने से जो है आपके पित्रों से बोजन पहुंचता है उनके त्रिप्ती होती है क्योंकि जब पित्रों की आत्मा त्रिप्त होती है तभी आपको पित्रों से मुक्ती मिलती है और पित्रों की आत्मा की शांती के लिए ही ये दिन बहुत शुपका गया है यह तो साल में स्राथ पक्षाता है जो 16 दिन का होता है, अगर आप उस निग करना भूल जाते हो, तो हर महीने में आवास्या एक बार आती है, तो आवास्या का महत तो इस लिए कहा गया है, कि आप इसमें अराम से ये भी कारिक कर सकते हैं, इस दिन किसी पवीत्र नदी में असनान करना का बड़ा महतु है क्योंकि इस दिन किसी पवीत्र नदी सुरोवर या कुंड़ में जो है वेक्ति को असनान करना चाहिए और उतके बाद दान दर्शन जो भी आप कर सकते हैं किसी गरीब वेक्ति को जा किसी ब्रहमन को चैव कैस को अश्रिवात प्राप्त हो और घर में काम कास सही चख तो यह था असा डामास्ते के बारे में जो आज आपने जाना हमारी ओवर वीडियो आगे भी आप लोगों के लिए ऐसे आती रहेगी आप हमारी वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और इसको शेर भी यह थादब कास सही बादब भी आपने बादब वीडियो को अबयों का फिंदात प्राइब काम कादू प्राइब काम सब्सक्राइब करें बाद्सक्राइब करें प्राध्त यह